मैं आपको कहानी सुनता हूँ एक अनोखे वीर पुत्र की जिसका नाम था छत्रपती शिवाजी महराज सन सूला सो सत्ताईसी स्वी पूरे भारत पर मुगल सामराज का अधिपत्य था उत्र में शाह जहां तो बीजापुर में सुल्तान मुहम्मद आदल शाह और गूलकुंडा में सुल्तान अब्धुल्ला कुत्ब शाह डेकन के सुल्तान सेना के लिए हमेशा मुस्लिमस अफसरों को ही प्रातमिकता देते थे पंदरगाहों पर पुर्तगालियों का कबजा था और थल मार्ग पर मुगलों का अधिकार इसलिए उत्तरी अफरीका और मध्य एशिया से मुसल्मान अधिकारियों को लापाना मुम्किन नहीं था और टेकन के सुल्तानों को हिंदू अधिकारी नियुप्त करने पड़ते थे आदिल शाह की सेना में एक मराठा सेना ध्यक्ष था शाहाजी भोसले शाहाजी सेना में उच्चपद पर आसीन था सन 1630 में महराष्ट में जुन्र के समीप शिवनेरी के किले में उनके और जीजा भाई के यहां एक पुत्र का जन्म हुआ स्थाम्य देवी शिवाई के नाम पर पुत्र का नाम करन हुआ जो आगे चलकर छत्रपती शिवाजी महराज के नाम से विश्व फिक्षात हुए शिवाजी के पिता काफी समय घर से दूर रहे थे इसलिए बच्पन में उनकी देख रेख माता जीजा बाई और गुरू दादो जी कोंडेवने की दादो जी ने उन्हें युद्ध कोशल और नीत शास्त्र सिखाया तो जीजा माता ने हिंदु धार में कताएं जब दादो जी का सन 1647 में निधन हुआ तब उनका ये मानना था कि शिवाजी अपने पिता की ही तरह आदिल शाह की सेना में उच्चपद पर आसीन होंगे लिकिन विधी को कुछ और ही मन्जूर था सन 1646 के समय भारत में किसी हिंदु शासक का अपना स्वतंत्र राज स्थापित कर पाने के लिए इन तीन परिस्थितियों का पूरा होना जरूरी था एक कि वो शक्तिशाली सामराज्यों के केंदर से दूर हो जमीन खेती के लिए अनुपियोगी हो और जंगलों से घिरा हुआ हो ताकि छापा मार युद्ध या गुरिला वारफेर करा जा सके ये परिस्थितियां 1646 में श्रिवाजी के लिए अनुकूल बनी जब उन्होंने स्थानियक के सानों मावली के समर्थन से अपनी सेना का निर्मार किया श्रिवाजी को भली भाती याद था कि किसी भी सामराज्य को स्थापित करने के लिए किलों की क्या महत्व है इसलिए सिर्फ 15 साल की उम्र में ही उन्होंने आदल शाही अधिकारियों को रिश्वत दे कर तोड़ना चकन एवं कोंडना किलों को अपने अधिकार में कर लिया इसके बाद उन्होंने आबाजी सोंदेव की मदद से थाना, कल्यान और भिवंडी के किलों को मुल्ला एहमत से चीन कर अपने अधिकार में कर लिया इन घटनाओं से आदल शाही सामराज्य में हडकंप मच गया शिवाजी को रोकने के लिए उनके पिता को गिरफतार कर लिया गया इसलिए शिवाजी ने अगले साथ बरस तक आदल शाह पर सीधा आक्रमण नहीं किया शिवाजी ने ये समय अपनी सेना को बढ़ाने और प्रभाव शाली देश मुखों को अपनी ओर करने में लगाया धीरे धीरे उन्होंने एक विशाल सेना खड़ी कर ली जिसके घुड सवार नीताजी बलकर में संभा लगी थी और पैदल सेना ये शाजी कल्क ने अब तक शिवाजी के पास चालिस किले भी आ चुके थे शिवाजी के बढ़ते प्रभाव को रोकने के लिए सन 1669 में बीजापुर की बड़ी साहिबा ने अफजल खान को दस हजार सिपाहियों के साथ शिवाजी पर आक्रमण करने का हुक्म दिया अफजल खान अपनी कुरूरता और ताकत के लिए जाना जाता था उसने शिवाजी को खुले युद्ध करने के लिए उकसाने के लक्ष से बहुत सारे मंदिरों को तोड़ डाला और कई बेगुनाह नागरिकों का कतल कर डाला लेकिन शिवाजी ने चतुराई और रण कोशल का परिचय देते हुए छापा मार पधती से युद्ध चालू रखा इस समय वो प्रताबगड किले में रहे जो की चारों तरफ से घने जंगलों से घिरा हुआ था अंत में अफजल खान ने शिवाजी को धोके से मारने की साज़ेश रची उसने शिवाजी को मिलने का नियोता भीजा जब वो मिले अफजल खान ने अपनी मजबूत पकड़ में शिवाजी को दबा कर मार डालने का प्रयास किया शिवा जी पहले से तयार थे अपने छुपा कर रखे हुए बाग नाका से उन्होंने अफजल खान का पेट ही चीर डाला जो कि उनसे दो गुना विशाल काए था इसके बाद प्रताप गड़ की लड़ाई में शिवा जी ने अफजल खान की सेना को करारी माग दी शक्तिशाली अफजल खान की हार से बीजापुर का सुल्तान स्तब्ध रह गया अग्की बार रुस्तम जमान को भेजा गया 28 दिसंबर 1669 को शिवाजी ने रुस्तम जमान की सेना पर सामने से हामला बोल दिया साथी उनकी सेना की दो और टुकडियों ने दोनों दिशाओं से रुस्तम की पोज़ पर आकमल कर दिया रुस्तम जमान शर्मिन्दा जनक स्तिती में लड़ाई के मैधान से अपनी जान बचा कर भाग गया सन 1660 में आदल शाह ने अपने सिना पती सिद्धी जोहर को शिवाजी पर हमला करने के लिए भेजा शिवाजी पनहाला किले में थे और सिद्धी जोहर की सिना ने किले को चारों और से खेर लिया शिवाजी ने सिद्धी जोहर को मिलने का न्योता दिया और जब वो मिले आदल शाह को संदेश भिजवा दिया कि सिद्धी जोहर उनसे गद्दारी कर रहा है इस से आदल शाह और सिद्धी जोहर के बीच लड़ाई छड़ गई जिसका पायदा उठा कर शिवाजी एक रात अपने 5000 सिपाहियों के साथ पन्हाना के लिए से बाहर निकलाए बाजी प्रभू देश पांडे ने न सिर्फ सिपाहियों के साथ दुश्मन सेना को उलजाए रखा जिसकी वज़ा से शिवाजी सकुषल विशाल भर पहुँच गए इस लड़ाई में बाजी प्रभू देश पांडे को अपने प्राणों से भात दोना पड़ा उनको महराष्ट के इतहास में एक महान योधा माना जाता है इसके बाद बीजापुर की बड़ी बेगम ने और अंगजेब से शिवाजी को पकड़ने के लिए विंती करी उसने अपने मामा शाहिस्ता खान को एक लाख पचास हजार सैनिकों के साथ शिवाजी से युद्ध करने ने जा शिवाजी के निवास्थान लाल महल पे अपना बस सेरा डाल दिया शिवाजी ने चालाकी से अपने चार सो सिपाईयों के साथ शादी के बरातियों के फेश में पूने ने प्रवेश कर लिया रात के समय उन्होंने सीधे श्याइस्ता खान के ऊपर खतरनाक हमला बोला। खान ने खाकी से कूद कर अपनी जान बचा ली। पर शिवाजी की तलवार की वासे अपनी तीन उंगलिया गमा बैठा। उंगली तो गई और इज़त भी। फिर शिवाजी ने सन 1664 में मुगल व राजा जैसिंग को अपने डेर लाक सैनकों के साथ शिवाजी से लड़ने के लिए भेजा। इस युद्ध में शिवाजी की हार हुई। और उन्हें अपने 23 किले और 4 लाक की मुद्रा हरजाने के रूप में देनी पड़ी। उन्हें अपने 9 वर्ष के पुत्र संभाजी क साथ आगरा जाना पड़ा। शिवाजी को नियंत्रित रखने के लिए पहले ये तै हुआ कि उन्हें मुगल दर्बार में कोई पद दिया जाए। लिकिन औरंगजेब ने उसको बदल कर शिवाजी को घर में कैद करने का आदेश दे दिया। औरंगजेब नहीं जानता था कि ये गल्ती बहुत महंगी पड़ेगी। शिवाजी ने बिमारी का बहाना बनाया और अपने स्वास्त को ठीक करने के आशिरवात के लिए साधू संतों और फकीरों को रोजाना मिठाई और उपहार भेजने की इच्छा जाताई। एक दिन वो खुद श्रमिक के भेश में सामान के डब्बे में संभाजी को छुपा कर बाहर निकलाए। वो मतुरा, काशी, गया, पूरी के बाद गोलकुंडा और बीजापुर होते हुए राएगड पहुँच गए। लेकिन वो बुरी तरह से असफल हुआ। उसने अपने उत्तम योधाओं जैसे दाउद खान और मोहबबत खान को श्रिवाजी से लड़ने भेजा, लेकिन सब को मूह की खानी पड़ी। इसके साथ ही सन 1672 में अली आदिल शाह की मृत्ति हो गई और बीजापुर सल्तनत की इस्थिती में चला गया। आखिर वो दिन आया जब गगा भट ने 6 जून 1664 को पूरे उत्सवनुमा वातावरण में हिंदू परंपराओं के साथ शिवाजी का राज्य भिशेक किया। वो मराठा के राजा बने और कई सदियों के अंतराल के बाद हिंदू रीतियों, तिलक, जनेव और वेदों के उच्चारण के बीच किसी राजा का राज्य भिशेक संपन्न हुआ। शिवाजी की महानता सिर्फ उनकी बहादुरी और युद्ध कौशल में ही नहीं थी, वो एक योग ये प्रशासक भी थे। उन्होंने धर्म के आधार पर कभी किसी के साथ पक्षपात नहीं किया। उनके कई अधिकारी यहाँ तक कि उनके व्यक्तिगत अंग्रक्षकों में कुछ मुसल्मान भी थे। उन्होंने कभी किसी भी नारी का निरादर नहीं किया। यहां तकी युद्ध में हारे हुए दुश्मनों की स्त्रियों को भी सम्मान सहित वापस भेज देते थे। गुरिल्ला युद्ध, किलों का उप्योग और नवसेना का निर्मार भारत में पहली बार शिवाजी ने ही करा। उन्होंने चार किलों तथा दो हजार सैनिकों से शुरुवात की थी और उनकी मृत्यू के समय तक ये गिंती 300 किलो एवं एक लाख सैनिकों की हो गई थी। मार्च 1680 में शिवाजी का स्वास्थ खराब हो गया। तेज बुखार और पेचिस के चलते 5 अपरेल 1680 को 52 साल की छोती सी उम्र में इनका स्वर्गवास हो गया। और अंगजेब ने सोचा कि शिवाजी की मृत्यू के बाद मराठा राज्य खत्म हो जाएगा। लिकिन ऐसा गुआ नहीं। पहले उनके पुत्र सामाजी ने और उसके बाद छत्रपती राजा राम ने मराठा शासन की बागदोर समभाली। और अंगजेब को करीब 25 सालों तक मराठाओं के साथ युद्ध लड़ना पड़ा। जिसकी वजह से वो अपनी मृत्यू के समय तक पूरी तरह से बरबाद हो चुका था। शिवाजी ने जो मराठा राज्य की नीव रखी वो आगे चलकर करनाटक से लेकर एटाओक पाकिस्तान तक फैल गई। शिवाजी जैसे मनुश्य कभी मरते नहीं। लेकिन लोगों के हरताय में अपने महान कार्यों साथ।